हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर कुछ जरूरी अपडेट है। सऊदी अरब को लेकर अपडेट है कि जिनका EXIT re-ENTRY वीजा यानी जो लोग छुट्टी पर आए हुए हैं उनका EXIT re-ENTRY visa extend हो चुका है, उसके बारे में अपडेट है। साथ में दोस्तों, अगर अभी आप आज की तारीख में सऊदी अरब जाने का फैसला करते हैं वाया किसी देश से, तो कौन सा ऐसा देश है जहां से आपको सस्ता पड़ेगा उसके बारे में मैं बताने वाला हूं। और इसके अलावा बांग्लादेश फ्लाइट के बारे में, साथ में कुवैत फ्लाइट के बारे में। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं, खासतौर पर India, Saudi Arab, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, Dubai, तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं सऊदी अरब को लेकर। तो सऊदी हुकूमत ने काफी पहले इसका ऐलान किया था कि जो प्रतिबंधित देश है यानी जिन कंट्री पर पाबंदी लगी हुई है फ्लाइट को लेकर, वहां के लोग, वहां के रेजिडेंट्स जो लोग हैं वो आ नहीं पाए फ्लाइट पाबंदी की वजह से, उनका इकामा और EXIT re-ENTRY वीजा यानी छुट्टी पेपर उसको बढ़ाया जाएगा 30 सितंबर तक फ्री ऑफ कास्ट, उसका कोई चार्ज नहीं किया जाएगा। हालांकि ये अभी तक नहीं हुआ था, लेकिन अब आपका EXIT re-ENTRY वीजा यानी छुट्टी पेपर और इकामा एक्सटेंड हो चुका यानी बढ़ चुका है 30 सितंबर तक। आप अपना छुट्टी पेपर चेक कर सकते हैं मुकीम पोर्टल पर जाकर, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, दे दूंगा। इसके अलावा आप अपना इकामा भी चेक कर सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की साइट पर जाकर, वो आ, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप अपना इकामा भी चेक कर सकते हैं। बहरहाल मैं एक आपको चेक करके दिखा देता हूं EXIT re-ENTRY वीजा, आ, वो मैं आपको चेक करके दिखा देता हूं कि किस तरह से आप अपना चेक करेंगे, अपने मोबाइल से आप खुद कैसे चेक कर सकते हैं अपना EXIT re-ENTRY वीजा, तो वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ।
आप मुकीम वेबसाइट पर जाएंगे, मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया। सबसे पहले आप अपना इकामा नंबर यहाँ एंटर कर देंगे। अगर इकामा नंबर नहीं आपको पता है तो अपना वीज़ा नंबर भी इंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप पहले कॉलम में आपको अपना इकामा नंबर इंटर कर देना है। यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है इसमें आप अपना इकामा नंबर इंटर कर दीजिएगा, फिल कर दीजिएगा। मैं इसको फिल कर देता हूँ, फिर मैं आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ कि एक्चुअली में ये एक्सटेंड हुआ है या नहीं हुआ। दूसरे कॉलम में मैं वीज़ा नंबर फिल कर देता हूँ, फिर मैं इसको चेक करता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोगों का बढ़ चुका है, जबकि कुछ लोग अभी ऐसे हैं जिनका अभी एक्सटेंड नहीं हुआ है, वो उनका एक्सटेंड हो जाएगा, उसमें परेशानी वाली कोई बात नहीं है। मैं इसको चेक कर लेता हूँ। ये देखिए मेरे सामने ये टोट खुलकर आ गया है ये पूरी तरीके से ये पेज। अब नीचे आप देख सकते हैं रिटर्न बिफोर 30 सितंबर 2021, ये बढ़ चुका है, 30 सितंबर तक एक्सटेंड हो चुका है। ये EXIT re-ENTRY वीज़ा यानी छुट्टी पेपर जो है ये एक्सटेंड हो चुका है 30 सितंबर तक। तो इस तरह से आप अपना EXIT re-ENTRY वीज़ा चेक कर सकते हैं, मोबाइल से आप चेक कर सकते हैं जाकर, या इसके अलावा कंप्यूटर से भी चेक कर सकते हैं। तो ये आप अपना चेक कर लीजिए कि आपका एक्सटेंड हुआ है या नहीं हुआ है। बहुत सारे लोगों का हो चुका है, जबकि कुछ लोग अभी हैं जिनका नहीं हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक तरीके से एक्सटेंड हो रहा है। तो जिनका नहीं हुआ है वो परेशान ना हो, अगर आपका पहले एक्सटेंड हो चुका है तो निश्चित तौर पर आपका एक्सटेंड होगा। तो इस तरीके से आप अपना EXIT re-ENTRY वीज़ा चेक कर सकते हैं।
तो ये तो बात हो गई दोस्तों EXIT re-ENTRY की छुट्टी पेपर की इकामा की बात हो गई, लेकिन अब सवाल है कि जाएं कैसे, क्योंकि अभी तो डायरेक्ट आप एंट्री नहीं कर सकते हैं। जिन लोगों ने अपना वैक्सीन इंडिया में कराया हुआ है वो लोग अभी डायरेक्ट एंट्री नहीं कर सकते सऊदी अरब, तो उनके लिए क्या रास्ता बचता है जिसमें उनके कुछ पैसे कम लगे, कुछ पैसे बच जाएं। तो आपके लिए दोस्तों इस समय बेहतर यही है कि आप वाया बहरीन होकर सऊदी अरब चले जाएं या वाया ओमान होकर चले जाएं, क्योंकि ये आपको कुछ सस्ता पड़ेगा और जगहों से। हालांकि बहरीन के अभी जो पैकेज बताए जा रहे हैं वो एक लाख दस हजार, एक लाख पंद्रह हजार, एक लाख बीस हजार करके बताए जा रहे हैं। ठीक इसी तरीके से ओमान का पैकेज भी आ रहा है। इसकी वजह यह है कि अभी जो इंडिया से फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं वो फ्लाइटें महंगी हैं, लेकिन अन्य जगहों से आपका थोड़ा सस्ता पड़ेगा अगर आप वाया बहरीन सऊदी अरब जाने का फैसला करते हैं, आप इंतजार नहीं करना चाहते हैं तो, क्योंकि सऊदी हुकूमत ने जो ये EXIT re-ENTRY visa को एक्सटेंड किया है, साथ में इकामा को जो एक्सटेंड किया है, निश्चित तौर पर ऐसा लग रहा है कि ये अब आखिरी बार है जो फ्री में किया गया है। इसके बाद शायद अब फ्री में एक्सटेंड ना किया जाए, क्योंकि सऊदी अरब उन लोगों के लिए डायरेक्ट फ्लाइटें शुरू कर चुका है जो लोग सऊदी अरब से वैक्सीन की दोनों डोज लगवा कर आए हैं। और इसके बाद उम्मीद की जा रही है कि आने वाले कुछ दिनों के बाद जो लोग इंडिया में वैक्सीन लगवा चुके हैं उनका भी नंबर आएगा। तो बहरहाल अगर आप इंतजार नहीं करना चाहते हैं, ज्यादा दिन नहीं रुकना चाहते हैं, तो वाया आप बहरीन होकर सऊदी अरब ट्रेवल कर सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है। तो ये सऊदी अरब को लेकर दोस्तों बात हो गई। अगली अपडेट दोस्तों इंडिया से कुवैत फ्लाइट को लेकर है। तो इंडिया से कुवैत के लिए फ्लाइट तो स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन कुवैत की तरफ से जो एक सीमा निर्धारित की गई है कि इंडिया से अभी पचपन सौ अट्ठाईस लोग ही एक हफ्ते में सफर कर सकते हैं डायरेक्टली कुवैत के लिए, उसकी वजह से फ्लाइट की टिकटें बहुत महंगी हैं। इसी सिलसिले में अब कुवैत के board of director travel and tourism के जो मेंबर हैं हुसैन अल सुल्तान, उन्होंने उम्मीद जताई है कि आने वाले कुछ दिनों में जो ये कैपेसिटी है इसको और बढ़ाई जाएगी, कुवैत एयरपोर्ट की कैपेसिटी भी बढ़ाई जाएगी। इसके अलावा जो एक सीमा निर्धारित की गई है कि भारत से इतने पैसेंजर अभी ट्रेवल कर सकते हैं उसको भी बढ़ाया जाएगा। इसके बाद टिकट सस्ती होगी। और उन्होंने कहा है कि जो लोग ट्रांजिट करके आएंगे, यानी जो लोग वाया दुबई होकर या फिर वाया दोहा होकर कुवैत आएंगे, तो निश्चित तौर पर फ्लाइट की टिकटें धीरे धीरे सस्ती होंगी। तो ऐसी उम्मीद जताई गई है हुसैन अल सुल्तान की तरफ से। ये कुवैत को लेकर दोस्तों अपडेट हो गया। अगली अपडेट India Bangladesh flight को लेकर है। तो इंडिया बांग्लादेश के बीच में एयर बबल एग्रीमेंट के तहत फ्लाइटें शुरू हो चुकी हैं। इसी सिलसिले में एयर इंडिया की तरफ से आ, कुछ फ्लाइट की जानकारी दी गई है, जिसमें बताया गया है कि कोलकाता से ढाका के लिए फ्लाइट ऑपरेट होगी, नॉन स्टॉप फ्लाइट होगी। तो अगर आप कोलकाता से ढाका के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं तो आप एयर इंडिया की साइट पर जाकर टिकट बुक कर सकते हैं। इसके अलावा ट्रेवल एजेंट से टिकट ले सकते हैं और साथ में अगर आप चाहें तो कॉल सेंटर से भी डिटेल ले सकते हैं। तो ये आ, आज की दोस्तों कुछ अपडेट थी फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर। बहरहाल आगे कोई और अपडेट होगी India, Saudi, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Dubai या इसके अलावा और किसी देश की अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल की जो आपके लिए जरूरी होगी, आपके लिए काम की होगी, तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।